राजनीति संभावनाओं का खेल है और उसी में कई नेता और पार्टी लगे रहते हैं कि हमारा इस चुनाव में कुछ बेहतर होगा, मगर पार्टियां एक पक्ष और विपक्ष ही होती है या फिर तीसरे नंबर की पार्टी या चौथे नंबर की पार्टी की उस चुनाव में या उस रणनीति में कम ही भूमिका होती है। मगर फिर भी कई लोग अपने संघर्ष और कई लोग अपने दम पे बड़ी बड़ी बातें वो मनवाने के लिए करते रहते हैं। इन्हीं सब के बीच Pushpam Priya Chaudhary कई आशाओं भरी बातें कर रहे हैं, कई एक लोक लुभावन नेता की भी बातें कर रहे हैं। तो यह देखना है कि वह कितना कामयाब हो पाते हैं इस विधानसभा में या नहीं। उसी के बीच दो तस्वीर को उन्होंने शेयर किया है। एक यह है कि एक लड़का फोटो जर्नलिज्म का है और वह कहीं से भी बहुत अच्छी तस्वीरें खींच सकता है गंगा में ड्रोन उड़ाते हुए या फिर तैराक में भी माहिर है। और एक जो लड़का है उस, उसका कहना है कि यहाँ पर अगर फिल्म इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट होता, इंस्टीट्यूशन कुछ ऐसा होता यहाँ पर कोई ऐसे फिल्म बनाने वाले, तो हम भी यहाँ पर फिल्म बनाते। तो वो क्या कुछ उसमें कहा गया है हम वो बताते हैं अभी। तो एक फिल्म स्टूडियो बनेगा क्या बिहार में? युवा सिनेमाटोग्राफर नीतीश कुमार का जन्म उन्नीस सौ पंचानवे के में हुआ है और उनके पिता ठेला रिक्शा चलाते हैं। आठवीं तक ही पढ़ पाए हैं, लेकिन आज वो अपनी Plurals की नज़रों में आपको बिहार दिख रहा है। बिहार डीएनए में टैलेंट है और स्टील का आशीर्वाद है, कुछ कर गुजरने का जुनून है और इस बार वह बिहार नीतीश की वोटिंग फ्रीडम के साथ बोलेंगी। यानी कि साफ है कि ये नीतीश कुमार जो जिसका जन्म उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ है, वो युवा एक नए सपने देख रहा है Pushpam Priya Chaudhary के साथ और कह रहा है कि अगर आप जीतेंगी तो क्या आप यहाँ फिल्म इंडस्ट्री स्थापित करेंगी या बनाएंगी। और एक जो फ़ोटो जर्नलिज्म और अच्छी फो, फोटोग्राफी करता है, हम उन, उसकी बातें बताते हैं कि क्या लिखा है। फोटो जर्नलिज्म करते ड्रोन गंगा में गिर जाए तो वह उफनती नदी में कूद जाते हैं। बिहार का बिहार का पैशन उत्कर्ष अभिजीत जन्म उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ है और जैसे सेल्फ मेड यंग मैन में जीवित है, पिता नहीं रहे, नर्स माँ ने पाला है और बारहवीं तक ही पढ़ पाए, लेकिन उत्कर्ष जब Plurals के साथ जंगल, पहाड़, खेत और खंडरों के से बिहार को खींचकर बाहर ला रहे हैं तो उनके हाथों में रघु राय की जादूगरी छलकती है। एक दशक में बिहार की नई तस्वीर के लिए वो अपने वेडिंग फ्रीडम के साथ तैयार हैं। इन सब बातों से आखिर क्या साबित करना चाहती हैं Pushpam Priya Chaudhary? केवल सपने दिखाएंगी या फिर उसे धरातल पर भी उतारेंगी? या यह एक यह भी कहा जाता है कि नेता पहले लोक लुभावन वादे करते हैं, उसमें वह कितना कामयाब हो पाते हैं पहले हमें यह भी देखना होगा। वैसे वह पहले और दूसरे नंबर के पार्टी के बाहर ही रहेंगे जहां तक संभावनाएं हैं। वैसी कोई आकस्मिक जनादेश या फिर कोई चमत्कार होता है तभी वह पहले और दूसरे नंबर पर आ पाएंगी। मगर अभी फ़िलहाल देखना है कि वो कई तरह की कई जगहों और कई तरह की बातें करके वह उन नेताओं से एक अलग कदम की ओर चलती हैं, मगर एक अलग प्रभाव भी बनाती हैं जो युवाओं को, पढ़े लिखे लोग और जो नए नए लोग हैं वो उन लोगों को भी रिझाती है जो सोशल साइडों पे ज़्यादा जुड़े रहते हैं, क्योंकि ये सोशल साइडों के ज़रिए ही कैंपेन कर रहे हैं और कई गाँव में जा जा करके और कई ज़िलों में, लगभग तमाम ज़िलों में जाने की बातें हैं। उसके बाद वह प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और क्या कुछ कहेंगे, क्या केवल यह सपने दिखा पाती हैं या धरातल पर भी उतरेंगी, यह भी एक प्रश्न चिन्ह है और हम भी देखेंगे कि वह क्या कुछ कर पाती हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Jhakas Bharat चैनल को यूट्यूब पे नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पेज पे लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और ये करना नहीं भूलें, ये बहुत ज़रूरी है। और अभी के लिए फिलहाल धन्यवाद। Jhakas Bharat से मैं रविकांत, नमस्ते।